The internet is full of bro science, fake knowledge, half information, or propaganda. Your quest of reliable, authentic health information ends here. So subscribe this channel and hit the bell icon and you never have to go anywhere else ever again.
दोस्तों बातचीत करेंगे आज फिस्टुला के बारे में। एक फिस्टुला क्या होता है उसके बारे में आज बात करेंगे। एनल फिस्टुला के बारे में बताएंगे आपको, आ, लेकिन पहले फिस्टुला समझते हैं। फिस्टुला एक, एक सुरंग को बोलते हैं। एक सुरंग जब आपके शरीर के अंदर बन जाती है, जी हाँ सुरंग, एक एबनॉर्मल कनेक्शन। सुरंग क्या करती है, एक जगह से दूसरी जगह को खुलती है, जो नॉर्मली कुदरती तौर पे नहीं है, हमने बनाया है, राइट, सुरंग बनाई है। तो सुरंग एक एबनॉर्मल कनेक्शन जो कभी-कभी खुद बन जाता है, राइट, खुद बन जाता है। दो पत्थर ऐसे गिर जाते हैं, सुरंग बन जाती है। वैसी ही हमारी बॉडी के अंदर से भी कभी-कभी कुछ एबनॉर्मल कनेक्शंस बन जाते हैं जो दो बॉडी पार्ट को, जिनका कोई तालमेल नहीं, जिनका कोई लेना देना नहीं, जो जुड़ने नहीं चाहिए, जोड़ देती हैं। जैसे कि दो ऑर्गन जुड़ सकते हैं, दो ब्लड वेसल्स जुड़ सकती हैं, दो ब्लड वेसल किसी और स्ट्रक्चर से जुड़ सकते हैं। तो फिस्टुला किसी भी प्रकार की सुरंग को फिस्टुला बोलते हैं। और फिस्टुला ज्यादातर, ज्यादातर फिस्टुला का कारण होता है चोट लगना, इंजरी, या फिर किसी प्रकार की सर्जरी के बाद फिस्टुला बन सकते हैं, या फिर ऑन इन्फेक्शन, इन्फेक्शन के वजह से कोई बैक्टीरिया को ये रिरोड करके वहां फिस्टुला बना सकता है। और लास्ट में कारण है inflammation. So infection, inflammation, injury या सर्जरी, ये कारण है आपके फिस्टुला के बनने के, चाहे फिस्टुला कहीं भी हो, खून की नस में हो, ऑर्गन्स में हो, ब्लड वेसल में हो, कोई भी हो, किसी भी, किसी भी स्ट्रक्चर में हो। तो कहां कहां हो सकते हैं फिस्टुला, कहां कहां हो सकते हैं फिस्टुला? फिस्टुला हो सकते हैं एक आर्टरी में, खून ले जाने वाली, हार्ट से खून ऑर्गन्स को ले जाने वाली को बोलते हैं आर्टरी, और वापस आने वाली को बोलते हैं वेन। सो आर्टरी में हो सकता है, वेन में हो सकता है, आर्टरी वेन को जॉइन, ज्वाइन करने में हो सकता है। और बाइल डक्ट जो कि गॉल ब्लैडर का है, वो बाइल डक्ट कभी-कभी फिस्टुला बना सकती है स्किन के सरफेस पे। जी हाँ, बाइल सीधा सीधा बाहर निकल के आ रहा है, bile duct and the surface of the skin, artery और वेन के बीच में फिस्टुला हो गया। बाइल डक्ट यानी गॉल ब्लैडर की पाइपलाइन और चमड़ी के ऊपर आने लगी है। कैसे आएगा वो? ऑपरेशन के बाद। मान लीजिए कोई गॉल ब्लैडर का ऑपरेशन हुआ, वो ऑपरेशन के बाद में वो सुरंग जो वो उसमें से बाइल आने लग गया, तो वो फिस्टुला बन गया। कौन सा? दूरबीन वाली ऑपरेशन, तीन छेद वाले ऑपरेशन में कभी-कभी फिस्टुला बन जाता है। कभी-कभी ऐसा हो सकता है कि <clears throat> नॉर्मली सर्विक्स और वजाइना, फीमेल के जो वजाइना और सर्विक्स में एक पार्ट, एक, एक ओपनिंग होती है, कभी-कभी दूसरी ओपनिंग बन सकती है, जो तीसरा एक फिस्टुला बन जाए वो भी बन सकता है। कभी-कभी <clears throat> आपके नेक में और थ्रोट में गले से बाहर आने वाला फिस्टुला बन सकता है, जो गले से बाहर जैसे थ्रो एक, हम अगर यहां से वो याद है ट्रकियोस्टोमी करते हैं, कई बार आपने टीवी में देखा होगा, ट्रकियोस्टोमी करके ट्यूब यहां डाल देते हैं, वो भी एक तरीके का फिस्टुला हुआ। हाँ, वैसे ही एक कभी-कभी इन्फेक्शन हो गया, गले में कैंसर हो गया, कुछ ऐसी चीज होगी तो एक फिस्टुला हो जाए, वहां से बाहर निकलने लग जाए, चीजें ऐसी आ सकती हैं। कई बार जो <clears throat> नाक के अंदर से नेजल साइनसेस से कभी-कभी स्कल में, कभी यहीं से बाहर निकलने वाला कोई फिस्टुला बन सकता है। कभी-कभी ऐसा भी होता है कि आपके विजाइना और इंटेस्टाइन के अंदर कनेक्शन हो जाए, इंटेस्टाइन से डायरेक्ट विजाइना के अंदर स्टूल आ रहा है, डायरेक्ट स्टूल, वो फिस्टुला आ रहा है, तो वो फिस्टुला भी बन सकता है। कई बार इंटेस्टाइन्स यानी कोलोन, आपकी बड़ी आंत, बड़ी आंत और बड़ी आंत का सीधा चमड़ी पे, सरफेस ऑफ द स्किन पे फिस्टुला आ सकता है, जिसके वजह से जो मोशन है आपके, जो लैट्रिन है वो सीधा बाहर आने लग जाएगी, एनस से भी आएगी, यहाँ भी आएगी। सो ये भी होता है फिस्टुला। और <clears throat> कभी-कभी स्टमक से ऐसा हो सकता है, स्टमक से बाहर आ जाए फिस्टुला। ये सारे फिर ऑपरेशन से होते हैं। स्टमक में ऑपरेशन किया वहां से बाहर आने लग गया, पेट में ऑपरेशन किया वहां से बाहर आने लग गया, बोलेंगे ऑपरेशन तो बुरा ही होता है फिर तो, ऐसा नहीं है, जरूरत है तो ऑपरेशन करते हैं, बिना जरूरत के काहे के लिए स्टमक के अंदर ऑपरेशन करेंगे। जब कोई ऐसी बीमारी है जो जान ले सकती है, जो दिक्कत कर सकती है, तभी ऑपरेशन कर सकते हैं ना, वैसे नहीं करते। और फिस्टुला क्या एक साइड इफेक्ट है, जी हाँ, वो पाथवे जो है उसके आसपास एपिथेलियम टिश्यू आ गया और वो वहां पे पाथवे फिक्स सा हो गया, वो हील होने की जगह वो पाथवे खुला का खुला रह गया, वो, वो पाथवे जो हमने बनाया था वो खुला का खुला रह गया, वो फिस्टुला। ठीक, अब यही चीज <clears throat> कई बार फीमेल्स में यूट्रस में भी हो सकती है। यूट्रस गर्भाशय, उसमें और पेरिटोनियल कैविटी यानी आपके यूट्रस और यूट्रस नॉर्मली गर्भाशय अलग कैविटी है और उसको गर्भाशय यानी आपके पेट के अंदर है, यूट्रस आपके पेट के स्टमक एब्डोमेन कैविटी के अंदर है, वो अलग कैविटी है, तो वो दोनों कैविटी के अंदर फिस्टुला हो सकता है। तो हो सकता है यूट्रस और ये अंदर ही अंदर कहीं ना कहीं फिस्टुला बन के, जो मान लो कभी कभी ब्लीडिंग हो रही है तो अंदर भी ब्लीडिंग हो रही है, यूट्रस से ब्लीडिंग अंदर भी हो रही है, बाहर भी हो रही है, आपके पेट दुखने लग जाए बार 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 बार, पहले वहाँ पे इन्फेक्शन हो जाए, पीआईडी हो जाए, तो फिस्टुला वहाँ बन सकता है। Face between the walls of the abdomen and the uterus, internal organs. कभी कभी लंग्स के अंदर आर्टरी और वेन एक साथ जुड़ जाते हैं, तो ये हो जाता है कि अच्छा खून बुरे खून के साथ मिक्स हो रहा है। नॉर्मली आपका बुरा खून यानी डीऑक्सीजनेटेड ब्लड आता है लंग्स के अंदर, ऑक्सीजन भर के चला जाता है हार्ट के अंदर सारी बॉडी को फेंकने के लिए। अब क्या हो रहा है, वहां फिस्टुला बन गया, यानी deoxygenated blood direct oxygenated blood के साथ मिल रहा है, तो direct deoxygenated blood oxygenated blood के साथ डायरेक्ट जा रहा है, यानी कि आधा खून में ऑक्सीजन कम हो गया, तो आपका पूरे बॉडी में साइनोसिस हो सकता है, सांस फूल सकता है, साइनोसिस तो नहीं होगा, सांस फूलने लगेगा।
<coughs> थोड़ा बहुत तो आपको वीकनेस होगा, एक तरीके से ऑक्सीजन की मात्रा कम का एक इफेक्ट आने लग जाएगा। सो ऐसी कई सारी बीमारियां होती हैं जो as a side effect of infection बन सकती है। किसी को बहुत खूंखार लंग इन्फेक्शन हो गया, अंदर ही अंदर कुछ भी कुछ हो रहा है, फिस्टुला बन रहा है, बात समझ रहे हैं? ये होता है लिटरली जब इन्फेक्शन होता है ना, तो एक जब मान लीजिए कोई अंदर का सिस्टम है वो तोड़ मरोड़ हो रहा है, फिर फाइब्रोसिस होता है, फिर स्कार टिश्यू बनता है, कभी कभी फिस्टुला बन जाता है। कभी कभी नेवल या आपकी धुन्नी है, नेवल से आपके इंटेस्टाइन आंत तक हो सकता है, वहां पे भी आ सकता है। और अल्टीमेटली कभी-कभी एनस में भी, एनस में भी एनल फिस्टुला बन सकता है। वो क्या होता है, नॉर्मली आपके जो आंत, जो जो, जो इंटेस्टाइन है, जो बड़ी आंत है, वो नीचे खुलती है, आपका एनस, आपकी लैट्रिन का छेद, वो उस पर खुलती है। मान लो आंत है, उसके साथ साथ एक दूसरे बगल में एक और रास्ता बना के रखा हुआ है कि लैट्रिन आ रही है, एनस से भी आ रही है और बगल से भी आ रही है, ई का हो रहा है, फिस्टुला बन गया। कभी कभी लैट्रिन के बगल में इतना बड़ा एब्सेस हो गया, मान लो कभी पस जमा हो गई, वो पस ने इरोड कर करके रगड़ रगड़ कर कर करके बाहर का रास्ता बना लिया और वो बाहर का रास्ता भर ही नहीं रहा, तो वो फिस्टुला बन गया। वो एक हिस्टोरेक्टल फिस्टुला इन्फेक्शन से ज़्यादातर एनस में जो फिस्टुला होते हैं इन्फेक्शन की वजह से। तो ये आपको अब समझ में आई होगी कि गहराई कि ये सुरंग क्यों और किसने बनाई, यानी बेसिकली बनी कहां से है। सो इन्फ्लामेटरी बाउल डिजीज जैसे कि अल्सरेटिव कोलाइटिस और क्रॉन्स डिजीज, इनके वजह इनके वजह से फिस्टुलास बन सकते हैं, क्योंकि आपकी आंत में अल्सर्स हो रहे हैं। जहां अल्सर हो रहे हैं वहां छेद हो, हो सकता है, जहां छेद हो रहा है वहां फिस्टुला हो सकता है, ठीक। और बाउल इंटेस्टाइन एक दूसरे से जुड़ के फिस्टुला बन सकते हैं, कभी कहीं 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 जुड़ सकते हैं, वो पता है आपको। अब बात करते हैं फिस्टुला के भी टाइप्स होते हैं, कोई याद कर रहा है? करते रहो। फिस्टुला के टाइप्स होते हैं। नंबर वन टाइप इज टूट जाने वाला। एक सेकंड, सॉरी <clears throat> गिर गया हमसे हाथ से, ये क्या हो गया है, sorry for this, right done. So number one type of fistula is a is a closed fistula. Now what is a closed fistula? Closed fistula का मतलब होता है कि फिस्टुला एक तरफ से बंद है। जी हाँ, यानी कि ब्लाइंड, ब्लाइंड मतलब open on one end only, right? मतलब दो एंड, दो चीजों को कनेक्ट कर रहा है लेकिन एक तरफ से बंद है। कभी यार ऐसा हो सकता है ना कि एक सुरंग है आगे से बंद है लेकिन कनेक्ट कर रही है, वो फिस्टुला हो सकता है। तो वो फिश, वो सुरंग में कंटेंट रहेगा, जो भी ब्लड है, लैट्रिन है, कुछ भी है, वो सुरंग सुरंग तक ही आएगा, आगे नहीं जाएगा। <clears throat> कंप्लीट फिस्टुला हो सकता है जहां दोनों एंड ओपन है, तो एक ऑर्गन के सामान दूसरे ऑर्गन में गिर सकते हैं, चाहे वो स्टूल है, ब्लड है, चाहे जो भी है, ठीक है। सो दैट कैन हैपन. फिर बात आती है कभी कभी हॉर्स शू फिस्टुला होते हैं। हाँ
चाचा, मम्मा नहीं आ रही मेरी।
आ जाएगी बेटा, थोड़ी देर रुक जा, ठीक है, छुच्ची आ जाएगी, ठीक है, जाओ बैठो, आ रहे, ओके जाओ। सो <clears throat> हॉर्स शू शेप मतलब, हॉर्स शू शेप मतलब आपके, हाँ
चाचा चाचा एक से आपको ला रहा है।
उसको बोलना आ रहे हैं, थोड़ा बैठो ना बेटा, मैं लाइव कर रहे हैं ना। एकस चाचू, एकस को मम्मा पास लेके जाओ, मेरी चाचू पास ले जाओ,
चाची ना कपड़े बदल रही है।
सब दादी पास ले जाओ। <clears throat> हॉर्सशू, हॉर्सशू से फिस्टुला मतलब एनस जो है उधर से फिस्टुला आ रहा है, वो आपके, आ, स्किन में जा रहा है। It connects the surface of the skin after going around the rectum, इसको बोलते हैं हॉर्सशू। हॉर्सशू इतना मतलब यहां पर वो आपके एनस से रेक्टम में गया, फिर सरफेस पे आया, ऐसा एक अजीबोगरीब फिस्टुला है, हॉर्सशू शेप फिस्टुला। और कभी-कभी इनकम्प्लीट फिस्टुला भी होता है। इनकम्प्लीट मतलब एक ट्यूब है, जो एक ट्यूब बनती है जो स्किन से, आ, from the skin that is closed on inside but does not connect to any internal structure. मतलब स्किन से अंदर है, स्किन से अंदर है, छेद है ऐसा, बस मान लो छेद बना हुआ है, सुरंग बनी है, कहीं खुल नहीं रही, वो बस ऑर्गन के पास जाके बंद हो गई, तो वो उसको बोलते हैं इनकम्प्लीट। और एक ब्लाइंड होती है, मतलब ऑर्गन से आ रही है, बाहर नहीं आ रही कहीं, सो वो ब्लाइंड, इनकम्प्लीट, ये टाइप ऑफ थे फिस्टुला के। सो फिस्टुला कई बार अपने आप भर जाता है, कई बार उसको ऑपरेट करना पड़ता है। So this is the idea of what is a fistula. I hope you got the idea. और, uh, फिर बात करेंगे हम about, uh, anal fistula in specific. So please ask your questions if you.